वेल्कम बैक तो मा यूटूब चैनल पेपर है कर आज के इस वीडियों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यूनिट एट यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं वन लिनियर आंसर टाइप कोश्चन ठीक है यानि कि ऐसे कोश्चन जिनका आंसर हमें केवल एक ही लाइन में देना है ठीक है इससे पहले आपके 76 तक जो है डिसकस कर दिये गए हैं तो पूच रहा है कि एलिजारिन किस प्रकार का रंजक है एलिजारिन क्या है आपका एक डाई है लेकिन है किस प्रकार का तो यह आपका हो जागा कलर वाइंडिंग ठीक है कैसा हो जागा आपका रंग बंधक डाई ठ तरह का क्या है आपका डाई है या रंजक है ठीक है तो यह हो गया आपका एली जारिन ठीक दूसरा आप से पूंच रहा है कि कांगो रेड क्या है तो यह भी क्या होता है एक प्रकार का डाई होता है ठीक है क्या होता है डाई या रंजक ठीक है कांगो रेड है किस तरह का तो शारी रंजक का उधारण लिखी है एक आपको बेसिक डाई बताना है ठीक है कौन सा बेसिक डाई का एक्जामपल देना है तो बेसिक डाई का एक्जामपल आपका क्या हो जागा मैले काई ठीक है क्या हो जागा मैले काई आपका एक तरह का फैरोसीन का सूत्र लखी है तो फैरोसीन का सूत्र आपका क्या हो जागा F E F E और आपका हो जागा C 2 C 5 sorry F E और आपका C 5 और H 5 का Whole twice ठीक है तो यह होता है आपका Pherosene ठीक जिसमें आपका F E के दोनों तरफ आपके क्या क्या लगा रहते हैं इस तरह से इस तरह से जो है आपके ठीक है, ये पाँच कारवन वाला आपका एक रिंग लगा रहे था, ठीक है, जिसको कहते है फैरो सीन का सूत्र, ए Mommy, ठीक है, ठीक है, ठीक है, T5, H5 का whole twice, ठीक है, C5, H5, ठीक है, ये आपकी पाँच कारवन वाली एक सिरंखला रहे की, कह था तो कॉन से दातू का को डातु होता है in fact निकि प्लेटिनम डाईश जो लुटा खासा ही शुटी कर दात्थविक Lever होता थीक जी स्न की जीस Λवण की तो ये आपका कुछ इस तरह से रहता है PT इसमें आपके तीन क्लोरीन लगे रहते हैं ठीक है कितने तीन क्लोरीन और एक आपका एतीन गुरॉप लगा रहता है ठीक है CS2 CS2 तो ये आपका होता है जीस Ri App क्या होता है आपका G-S level ठीक है तो की किसका होता है आपका Platinum का 82 कर दा है कौन सा Iron की इस्थाई Carbonil नहीं है इनमें से कौन सी सरचना ऐसी है जो Carbonil की स्थाई सरचना नहीं है यह आपने बताना है Iron की इस्थाई ilee Carbonil नहीं है तो यह आपका हो जागा FeCo4 FECU4 क्या हो जागा आपका FECU4 ठीक है यह कैसा होता है आपका स्थाई जो है नहीं होता है FECU4 83 कह रहा है क्या V और C.O. का Whole6 अनुचुम्बकी है कैसा है आपका B और C.O. का Whole6 कैसा है आपका अनुचुम्बकी है तो आप जब इसके electron fill करोगे ठीक है और vitals में तो अगर आपको unpaired electron मिल जाए ठीक है कोई भी आपको अगर unpaired या अयुगमित electron मिल जाए ठीक है कैसा electron आपका अयुगमित जब अयुगमित electron मिल जाए तो बहाँ पर क्या होगा अनुचुम्बकी होगा कैसा होगा अनुचुम्बकी होगा ठीक है जब सभी एलेक्ट्रॉन आपके कैसे हो प्रति चुम्बकी है या डाया मैगनेटिक तो यह कैसा होगा आपका यह आपका अनुचुम्बकी होगा ठीक है कैसा होगा अनुचुम्बकी होगा ठीक है इसकी कोई भी ऑक्सिदेशन नंबर 0 रहेगी तो आप बेनेडियम का जब इलेक्ट्रानिक बिन्यास भरोगे ठीक है तो आपको पता चलेगा कि इसमें अयुगमित इलेक्ट्रॉन आपको मिलेंगे जिसके काड़ यह कैसा हो जागा आपका आयुगमित हो जागा ठीक ह ठीक है तो यह कैसा हो जागा आपका यह आपका अनुचुम्बकी हो जागा ठीक है बी को का होल 6 ठीक है जहां सीयों आपका उसका ऑक्सिदेशन नंबर कितना रहता जीरो रहता ठीक है तो इसन नंबर 84 कि अगर हम बात करें गहारा है टेट्रा मैथिल-10 की सरचना बताई ठ ठीक है Tetra Methyl जाने कि CH3 आपके कितने लगे रहेंगे चार लगे रहेंगे ठीक है और इधर होगा क्या आपका Tetra Methyl Tyn इसमें क्या लगाएं ठीक है Tetra Methyl Tyn तो इसकी आपको सरचना बताने कैसी हो जाएकि Gibi SN से आपके कितने लगे हैं आपके चार जो है CH3 गुरूप लगे है ठीक है जब चार CH3 गुरूप लगे रहते हैं तो हम उसको क्या कहते हैं चतुस फलकी है क्या कहते हैं चतुस फलकी है या टेटरा हैडरल ठीक है तो यह कैसा हो जागा आपका Tetra Haddle या चतुस फलकी है ठीक है किसकी सरजना है Tetra Methyl Tin की सरजना हो जाएगी आपकी चतुस फलकी ठीक है और इसमें अगर आपसे संकरण पूछ लिया जाए तो क्या हो जागा आपका SP3 संकरण ठीक है यानिकि एक S orbital होगा और 3 P orbital होगी जो कि इसके bond बनाने में भाग ले रहे होंगे ठीक है Tetra Methyl Tin में किस प्रकार का संकरण होता है ठीक है तो यह संकरण आपका किस तरह का होगा तो यह हो जागा आपका SP3 ठीक है जिसमें आपका 1 S orbital होगा और P orbital कितने होगे आपके 3 ठीक है इस तरह से तो यह बनाने में भाग ले रहे होंगे तो हम कहा देंगे इसकी क्या नाम संकरण क्या हो जागा SP3 हो जागा ठीक है तो संकरण क्या हो जागा इसका SP3 हो जागा ठीक है इसका Tetra Methyl Tin का ठीक है जो कि आपका वो सामने बना हुगा है Queshion No.86 86 कह रहा है NICU का Whole 4 ठीक है NICU का Whole 4 यहनिकी Tetra Carbonal Nickel की सरचना बताईए इसकी सरचना आपको बतानी किस तरह की होगी ठीक है तो इसकी भी सरचना आपके कैसी हो जागी NICU से आपके 4 जो है CO लगे हुए है कुछ इस तरह से ठीक है तो यह भी कैसा हो जागा आपका Tetra Hadle या चतुस फलकी है कैसा हो जागा आपका चतुस फलकी है ठीक है Tetra Hadle संक्रण यहाँ पर भी आपका SP3 ही रहेगा ठीक है तो हम कह सकते हैं कि इसका जो NICU का Whole 4 सरचना कैसी होगी चतुस फलकी होगी ठीक है इस तरह से ठीक है नियोन से 4 आपके CO लगे रहेंगे ठीक है नियोन से 4 आपके CO जो है इस तरह से लगे रहेंगे क्यों कहते है Tetra Hadle 87 का है Mercuro Chrome क्या है जो आपका Mercuro Chrome है यह आपका क्या है यह आपने बताना है तो इसका नाम थोड़ा और इसमें दो आपके OH गुरूप लगे होंगे फिर क्या हो जागा मर्कूरो फ्लोरीन ठीक है क्या हो जागा 2,7 डाइब्रोमो 2,7 डाइब्रोमो डाइब्रोक्सी ठीक है और आपका क्या हो जागा मर्कूरो फ्लोरीन जो की आपका क्या है मर्कूरो क्रोम है ठीक है क्या है वास पवस्था में ट्राई मेथिल एलुमीनियम क्या है यह आपने बताना तो इसे कहते हैं डाईमरिक क्या होते हैं यानि कि जब दो अड़ू आपस में मिलकर कुसी एक अड़ू का निर्मार करते हैं तो इसे हम कहते हैं ट्राइमिनियुम यह बास ववस्था में क्या है आपका डाइमरिक ठीक है यहां पर हम दो से गुणा कर देंगे तो यह दो आपस में एल और एल सोरी और इनसे आपके जो है तीन तीन आपके सीस्थी लगे रहेंगे ठीक है तो इस तरह से ही क्या हो जाते है डाइमरिक Qsion number 8 team 9 कह रहा है FASFORM क्या है ठीक है तो FASFORM आपका क्या है ये आपने बताना है ठीक है तो FASFORM का आपको सूतर याद रखना है इसमें हम पढ़ते है P3 और N3 और Brick It में आपका कह रहता है NH3 इसे हम कहते है FASFORM क्या कहते है FASFORM ठीक है तो आपका P3, N3 और ब्रेकट में NH3 ये किसका सूतर है FOSFORM का सूतर है जो कि आपको याद रखना है ठीक है P3, N3 और ब्रेकट में NH3 PUSHION NUMBER 90 ठीक है जो कि कह रहा है FOSFINE का सूतर क्या है FOSFINE का सूतर से भी जानते है क्या कहते हैं इसको PH3 के नाम से जानते है FOSFINE ठीक है PH3 यानि कि FOSFORM से आपके 3 हैडोजन लगे रहते हैं और एक लोन पेर जो है FOSFORM पे प्रिजेंट रहता है ठीक है तो ये किसका सूतर हो जाएगा आपका FOSFINE का जिसे है PH3 के नाम से जानते है ठीक है तो ये उनिट आपका जो है ये टूनिट था इसमें हमने 77 से 90 तक ठीक है सभी कोशन को डिसकस कर लिया जो कि आपके एक लाइन में उत्तर देने वाले परसन है ठीक है इनका उत्तर आपको ये की लाइन में देना है ठीक है अपको समझ में आए होंगे इसको दुबारा देख लेना है ठीक है बहुत ही इंपोर्टेंट कोश्चन है जो आपके वंडे एक्जाम होते हैं जिनमें आपका वायलोजी का करिश्टी का पोर्सन आता उनमें भी इस तरह के कोश्चन आपसे पूचे जाते हैं ठीक है जो संकरण है और सरचना है यह मोस्टली पूच ली जाती है ठीक है चुमबकी है अनचुमबकी पदार्थ होगा तो इसको आपको अच्छे से पढ़ लेना याद कर लेना ठीक है बने रही हमारे साथ मिलते हैं कि वीडियो में